Hi guys, welcome back to NB Learning. हम कर रहे हैं ismail abid की book FPS system, page number है 58 और इस चैप्टर का टोटल क्वेश्चन नंबर है ये 21। तो सवाल है कि एक स्टीम प्लांट 1500 हॉर्स पावर पैदा कर रहा है जिसकी चिमनी की बुलंदी जो है वो 180 फीट है। 5 पाउंड फ्यूल फी हॉर्स पावर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। फी पाउंड फ्यूल से 20 पाउंड गैसेस गैसें बनती हैं। अगर चिमनी गोल हो तो चिमनी का डाया मालूम करो। बैरूनी फ़िज़ा का दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। ये हमारे पास सवाल है और इसमें हमें मालूम करना है DIA METER OF CHIMNEY। तो सबसे पहले डाटा में देख लेते हैं। पावर प्रोड्यूस 1500 एचपी है, फ्यूल कंज्यूम कितना है। अच्छा, फ्यूल कंज्यूम जो है उसको एम एफ से नोट कर लेंगे, यानी कि मास ऑफ फ्यूल 5 पाउंड पर एचपी। हाइट ऑफ चिमनी 180 फीट है। मास ऑफ गैस प्रोड्यूस 20 पाउंड पर पाउंड ऑफ फ्यूल, इसको डबल एम कैपिटल एम से नोट करेंगे। मास ऑफ एयर इसको एम ए से डिनोट कर लेंगे। मास ऑफ एयर क्या होगा? मास ऑफ एयर ये होगा कि आपने क्या कर लेना है, फ्लू गैसेस में से, फ्लू गैसेस का जो भी होगा, जैसा कि 20 है उसमें से आपने एक माइनस कर देना है तो हमारे पास आ जाएगा मास ऑफ एयर, क्योंकि अब 20 में से 19 हिस्से तो एयर होती है और एक हिस्से जो होता है वो फ्यूल होता है। तो इसमें से आप 1 माइनस कर देंगे तो 19 पाउंड एयर जो है वो पर पाउंड फ्यूल को चाहिए। टेम्परेचर एटमॉस्फेयर टी वन उसको हम कह लेते हैं, 30 डिग्री एब्सोल्यूट में कन्वर्ट कर लेंगे, 303 डिग्री हो जाएगा। DIA METER OF CHIMNEY हमने मालूम करना है। तो आगे चलते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, टोटल फ्यूल कंज्यूम अब हमने मालूम करना है कि टोटल फ्यूल हमारा कितना कंज्यूम हुआ है। उसके लिए हमने सिंपली क्या करना है, जो हमने मल्टीप्लाई कर देना है, जो कि हमारी एचपी दी हुई है, पावर दी हुई है 1500, उसको मल्टीप्लाई कर देना है आपने फ्यूल के साथ, यानी कि पावर को फ्यूल के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, जो कि 5 उसने हमें प्रोवाइड किया हुआ है। 5 pound fuel is used for each HP, तो हमारे पास 7500 पाउंड पर आवर जो है मास ऑफ फ्यूल जो है हमारे पास आ जाएगा कि इतना फ्यूल जो है वो पर आवर जो है कंज्यूम हो रहा है इतनी पावर प्रोड्यूस करने के लिए। तो अब आपने क्या करना है, ये जो आया है फ्यूल एम एफ, ये आया है पाउंड पर आवर में, इसको पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 3600 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, तो आप 7500 को 3600 पर डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो मास ऑफ फ्यूल कंज्यूम्ड आ जाएगा, यानी कि एक सेकंड में 2 पाउंड आपका जो है वो फ्यूल जो है कंज्यूम हो रहा है। एक चीज़ तो ये हमने निकाल ली। अब आगे चलते हैं। The total mass flow rate of the gases are given as. अब हमने टोटल जो गैसेस हैं, जो कि टोटल फ्लू गैसेस हैं, उनका मास फ्लो रेट निकालना है। उसको निकालने के लिए हमने क्या करना है, कि जो उसने हमें प्रोवाइड की हुई है ट्वेंटी, ट्वेंटी बेसिकली क्या है, वो कह रहा है कि फ़ी पाउंड फ्यूल से बीस पाउंड गैसेस बनती हैं, यानी कि अगर एक पाउंड फ्यूल कंज्यूम हो तो बीस पाउंड गैसेस बनती हैं। इसका मतलब एक पाउंड तो फ्यूल है, बाकी उन्नीस क्या है, बाकी उन्नीस एयर है। तो एक पाउंड फ्यूल कंज्यूम होगा, उन्नीस पाउंड एयर लेगा और टोटल जो है हमारे पास मास होगा वो बीस होगा, वो उसने हमें प्रोवाइड कर दिया है। बीस को हमने मल्टीप्लाई कर देना है फ्यूल कंज्यूम पर सेकंड के साथ। जब इसको आप फ्यूल कंज्यूम पर सेकंड के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, mass flow rate of gases आ जाएगा, यानी कि जो फ्लू गैसेस फ्लो कर रही हैं उसका मास हमारे पास आ जाएगा forty one point six seven पर सेकंड। तो आगे चलते हैं, आगे हमने मालूम करना है टी टू। टी टू क्या है, चिमनी गैसेस का टेम्परेचर। चिमनी गैसेस का टेम्परेचर कैसे मालूम करेंगे, फार्मूला आपके सामने है, T two is equal to M one M plus one over M multiply by T one. अब आप देखें हमारे पास एम क्या है, यानी कि जो mass of, mass of air है वो उन्नीस है, जो कि हमें पता है, और प्लस वन कर देंगे फार्मूले के मुताबिक और डिवाइड कर देंगे उन्नीस पे। टी वन एटमॉस्फेयर टेम्परेचर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे और दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टी टू हमारे पास आ जाएगा फार्मूला फार्मूले के मुताबिक छः सौ अठतीस केल्विन। अब हमने चिमनी गैसेस का टेम्परेचर भी निकाल लिया है, तीन चीज़ें हमने निकाल ली हैं। वो तीन चीज़ें क्या है, पहली चीज़ हमने निकाली है mass of fuel per second, दूसरा निकाला है मास ऑफ फ्लू गैसेस, तीसरा निकाला है चिमनी गैस का टेम्परेचर। अब आगे आ जाते हैं, अब हमने निकालनी है डेंसिटी। अब हमने फ्लू गैसेस की निकालनी है डेंसिटी चार्ल्स लॉ को इस्तेमाल करते हुए। चार्ल्स लॉ होता है V one over T one is equal to V two over T two, pressure अगर कांस्टेंट हो, ये इसका होता है कि चार्ल्स लॉ में प्रेशर कांस्टेंट होता है। तो वॉल्यूम को हमें पता होता है कि density is equal to mass बटे वॉल्यूम, और अगर आप इस फार्मूले से निकालेंगे तो वॉल्यूम बराबर आ जाएगा mass over density. T one as it is रहेगा। इसी तरह we to के अगेंस्ट हमने निकाल लेना है कि वी टू क्या आएगा। अच्छा, वी वन पे हमने जो सपोज करना है मास वो, वो करना है एयर का, और वी टू पे जो हमने सपोज करना है वो करना है फ्लू गैसेस का। तो फ्लू गैसेस का जो मास है वो कैपिटल एम से हम डिनोट करेंगे और जो एयर का मास है वो हम स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। तो वी टू का डेंसिटी बराबर होता है मास बटे वॉल्यूम, तो जब आप वहाँ से वॉल्यूम निकालेंगे तो मास बटे एम ओवर डेंसिटी, मास बटे डेंसिटी आ जाएगी। तो जब इस फार्मूले को आप थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे किसके लिए, रो टू के लिए, यानी कि फ्लू गैसेस की डेंसिटी के लिए जब इसको आप थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो फार्मूला कुछ इस तरह से बन जाएगा, M over rho one over T one multiply by T two over M. ये कैपिटल एम क्या है, ये हमारा फ्लू गैसेस का मास है। इस फार्मूले में अब आप वैल्यूज़ पुट करें, देखें ट्वेंटी डिवाइडिंग बाय नाइनटीन ट्वेंटी जो है हमारा वो फ्लू गैसेस का मास है, स्मॉल एम जो है वो एयर का मास है, T one two seventy three आ जाएगा जो कि ज़ीरो डिग्री एटमॉस्फेयर है, और इसको हम डिवाइड कर देंगे सिक्स सेवेंटी एट पे और मल्टीप्लाई कर देंगे रो वन। रो वन क्या है, ये डेंसिटी ऑफ गैसेस है एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और ये फिक्स होता है, यानी कि ज़ीरो डिग्री या टू सेवेंटी थ्री पे जो डेंसिटी है गैसों की वो वॉल्यूम है वो बारह इशारिया तीन नौ आता है। तो इसको वन ओवर बारह इशारिया तीन नौ कर देंगे तो ये आपकी क्या हो जाएगी, रो यानी कि डेंसिटी हो जाएगी। इन सबको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point zero three six three five pound पर फिट क्यूब हमारे पास जो आ जाएगी फ्लू गैसेस की डेंसिटी आ जाएगी। अब चार चीज़ें हमने निकाल ली है, चौथी चीज़ है फ्लू गैसेस की डेंसिटी। तो अभी हम अपने लास्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हमने मालूम करना है DIA METER OF CHIMNEY। तो volumetric flow rate of flue gases, अब हमने volumetric flow rate of flue gases निकालना है। पहले फ्लू गैसेस का मास निकाला था, ये आपने याद रखना है। अब हमने वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट निकालना है, तो उसके लिए हमने फार्मूला है M G over rho. M G यानी कि मास ऑफ गैसेस जो कि हमने, मैं आपको दिखा दूं, जो कि हमने यहाँ पे निकाला था M G forty one point six seven, इसको हम जो है वो डिवाइड कर देंगे डेंसिटी पे, जो हमने अभी डेंसिटी निकाली है फ्लू गैसेस की, यानी कि फ्लू गैसेस का मास और फ्लू गैसेस की डेंसिटी जब इन दोनों का आपस में डिवाइड करेंगे तो mass flow rate of flue gases आ जाएगा double one four six point three five feet cube per second. और वेलोसिटी ऑफ फ्लू गैसेस, अब हम, अब हम आएंगे वेलोसिटी ऑफ फ्लू गैसेस निकालने के लिए। सारा कुछ हम जो कर रहे हैं ये बेसिकली हम डायामीटर निकालने के लिए कर रहे हैं। तो वेलोसिटी का फार्मूला होता है टू जी एच ओवर के, के जो है सोलह है, ये आपने रिमेंबर रखना है कि ये कांस्टेंट है जो कि सोलह है। तो टू जी एच, जी की वैल्यू थर्टी टू पॉइंट टू होती है, ये हमें पता होना चाहिए। और हाइट उसने वन एटी फुट ऑलरेडी दी हुई है। जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे twenty six point nine one six feet cube per second जो आपके पास वॉल्यूम आ जाएगा, सॉरी वेलोसिटी आ जाएगी।
किसकी वेलोसिटी, फ्लू गैसेस की वेलोसिटी 26.916। अब हमने at the end, at the final step हमने निकालना है DIA METER OF CHIMNEY can be calculated as Q is equal to A V. ऊपर वाले जितने भी हमने स्टेप किए हैं ये सारे के सारे सिर्फ हमने फ्लू गैसेस की वेलोसिटी को निकालने के लिए किए थे, तो जो कि हमने निकाल लिए 26.9। और <clears throat> फार्मूला है हमारे पास Q is equal to A V, और एरिया को हम मज़ीद एक्सपेंड करेंगे pi by four D square. किसी भी गोल शेप या सर्कुलर शेप की जो चिमनी होती है उसका यही फार्मूला होता है pi by four D square. अब यहाँ से हमने डी को मैनिपुलेट करना है, डी को अलग कर लेना है, और डी को अलग करने के बाद हमारा जो फार्मूला बनेगा 4 multiply by Q pi multiply by V under root आ जाएगा। इसमें आप वैल्यूज़ पुट करें, देखें हर चीज़ हमारे पास मौजूद है। 4 मल्टीप्लाई बाय क्यू 1146 ये ऊपर आया हुआ है, और इसके बाद पाई की वैल्यू 3.14 होती है एज वी नो, और वेलोसिटी हमने निकाली 26.9। अ, तो जब आप इन सबको सॉल्व करेंगे तो at the end you will get the answer, D is equal to 7.364 feet. बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और थोड़ा सा लेंथी है लिटिल बिट। ये, अ, 2020 के पेपर में ये सवाल आ चुका है, तो इस लिहाज से इसकी इम्पोर्टेंस भी है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट।